हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मेरा नाम है Abhishek, मैं एक कंसल्टेंट सर्टिफाइड ऑप्टोमेट्रिस्ट हूँ और अपने इस चैनल में optometry से रिलेटेड कई सारे टॉपिक्स पर वीडियो लेके आता रहता हूँ। तो दोस्तों, जो आज के टॉपिक है वो है IPD, मतलब कि Intra Pupillary Distance. तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, मैं इस टॉपिक को पॉइंट वाइज पॉइंट बताऊंगा। तो यहाँ पे जो सबसे पहला पॉइंट है वो लिखा है Intra Pupillary Distance, मतलब कि IPD is a distance between centre of pupil of one eye and centre of pupil of another eye. <clears throat> मतलब कि जो दोनों आईज होती हैं, मैं आपको दिखा लेता हूँ। जैसे कि मान लीजिए ये दो आईज हैं, इसका जो प्यूपिल है, प्यूपिल का जो सेंटर है और इस प्यूपिल का जो सेंटर है, इन दोनों के जो बीच की जो डिस्टेंस होती है इसको IPD बोलते हैं। मतलब क्या हुआ, दोनों प्यूपिल के बीच की जो दूरी है उसको IPD बोलते हैं, intra pupillary distance. Second point है, this is a very important for fitting of every type of spectacle lenses, specially progressive addition lenses. अब देखो इसका जो यूज है वो कहाँ पर होता है, जब भी हम किसी पेशेंट को स्पेक्टिकल प्रोवाइड कराते हैं, मतलब उसको हम स्पेक्टिकल देते हैं, तो जो भी हम लेंस फिटिंग के पहले उस स्पेक्टिकल को पहना के हम IPD लेते हैं, मतलब कि IPD measurement हम करते हैं। और ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल निभाता है जब हम प्रोग्रेसिव एडिशन लेंसेज जब हम उसको देते हैं। अगला पॉइंट है distance from centre of pupil of one eye and mid point of nasal bridge is known as monocular pupillary distance. मतलब कि यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ, जैसे मान लीजिए ये दोनों आईज है, इसके बीच में ये नोज़ है, ठीक। तो अगर हम ये प्यूपिल से दूसरी आईज के प्यूपिल के बीच की अगर हम दूरी निकाल रहे हैं तो ये बाइनोकुलर Pupillary Distance. बट अगर हम एक जो नोजल ब्रिज होता है बीच से यहाँ से यहाँ तक की अगर हम दूरी निकाल रहे हैं तो ये मोनोऑकुलर Pupillary Distance होता है, मोनोऑकुलर IPD इसको बोलते हैं। अगला पॉइंट है this distance of this distance is of importance for PAL, मतलब कि PAL lenses as the face of often asymmetrical. मतलब कि जो पाल लेंसेज, यहाँ पे आपको यही बताया है, पाल बोलते हैं प्रोग्रेसिव एडिशन लेंसेज को, PAL। पाल लेंसेज में ये करना हमें बहुत ही ज़रूरी होता है। अगला पॉइंट है IPD can be measured with a pupillometer and IPD ruler. इसको हम किससे हम करते हैं, या तो हम प्यूपिलोमीटर से हम करते हैं या तो IPD रूलर से हम करते हैं। एक IPD स्केल आती है उससे हम इसको करते हैं। अब कैसे हम इसका मेजरमेंट करते हैं इस चीज़ को हम थोड़ा समझ लेते हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है, पहला पॉइंट है आस्क द पेशेंट. अब देखो यहाँ पे हम कर किससे रहे हैं, सबसे पहले हम ये समझ लेते हैं, हम कर रहे हैं IPD रूलर से।
IPD रूलर से हम कर रहे हैं। और मैं अभी आपको ये भी बताऊंगा अगर आपके पास IPD रूलर नहीं है तो आप इस चीज़ को कैसे कर सकते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहला पॉइंट है, ask the patient to look into the left eye of examiner with his right eye. मतलब कि सबसे पहले आपको अपने पेशेंट को अपने लेवल पे बैठाना है, मतलब कि जितनी लेवल आपका होगा सीट में, जिस सीट में आप बैठे होंगे उतनी लेवल पे आपको पेशेंट को बैठाना है। फिर उसके बाद आपको पेशेंट से बोलना है कि अपनी राइट आई से मेरी लेफ्ट आई को देखो, मतलब कि आपकी आई और उसकी आई दोनों आमने सामने होनी चाहिए। तो पेशेंट से हमें क्या बोलना है कि अपनी लेफ्ट आई से एग्जामिनर की राइट आई को देखो। फिर जो अगला पॉइंट है उसमें कह रहा है कि place the zero point of ruler against centre of pupil of patient as right eye. मतलब कि देखो ऐसे समझ लो कि एक जो रूलर होता है वो कुछ इस तरीके का होता है, यहाँ पे मैं बना देता हूँ, इस तरीके का कुछ IPD रूलर होता है। यहाँ पे कुछ स्केल्स दिए रहते हैं, स्केल यहाँ पे पटरी में जैसे दिए रहता है वैसे यहाँ पे कुछ नंबर्स लेके रहते हैं। तो ये हो गया नोजल ब्रिज। इसको हम कहाँ पे रखते हैं, इसको नोजल ब्रिज में रखते हैं। यहाँ पे ऐसे नोज होती है, यहाँ पे नोजल ब्रिज में हम रखते हैं और यहाँ पे इसकी आईज यहाँ पे आ जाती है। तो अब यहाँ पे जैसे ही वो हमारी, ये मान लीजिए राइट आई, ये लेफ्ट आई, तो जैसे ही राइट आई से हमारी लेफ्ट आई को एग्जामिनर की लेफ्ट आई को जैसे ये देखता है तो यहाँ का जो प्यूपिलरी सेंटर जो होता है उसको हम इस यहाँ से यहाँ तक के नोट कर लेते हैं। मतलब कि अगर यहाँ से भी नहीं नोट करना है तो यहाँ पे जो मान लीजिए 20, 30, 40 जो भी दिया रहता है यहाँ पे, मान लीजिए 30 पे ये आ रहा है तो 30 हम नोट कर लेते हैं। फिर हम उसके लेफ्ट आई से हम बोलते हैं कि हमारी राइट आई को देखो, यहाँ पे राइट आई होती है। तो जैसे ही वो अपनी लेफ्ट आई से हमें राइट आई को हमें देखता है तो यहाँ पे जो जो भी पॉइंट यहाँ पे आता है, जैसे मान लीजिए यहाँ पे 20 आ गया, तो अब यहाँ से यहाँ तक की जो दूरी होती है उसको हम नाप लेते हैं और इसी को IPD measurement बोलते हैं। IPD रूलर से हम IPD measurement करते हैं, Intra Pupillary Distance. अब अगर आपके पास ये रूलर नहीं है तो आप कैसे इस चीज़ को कर सकते हैं। अब मान लीजिए आपने आ, किसी पेशेंट का रिफ्रैक्शन किया, उसके बाद आपने उसको फ्रेम रेम दिखा दिया, फ्रेम दिखाने के बाद अब आपको लेंसेज उसमें लगाने, फिटिंग करने के लिए देना है। तो फिटिंग करने से पहले जब भी पेशेंट आपके पास रहता है, जब जब आप एग्जामिनेशन जब आप करते हैं उसके बाद जब आप पेशेंट के सामने उसको फ्रेम देते हैं और फ्रेम को वो पहनता है, तो जैसे मान लीजिए यहाँ पे उसकी ये राइट आई हो गई और यहाँ पे उसकी ये लेफ्ट आई हो गई, ठीक। अब उसने ये फ्रेम पहन लिया, ठीक।
अब मान लीजिए उसने ये फ्रेम पहना, तो अब आपको क्या करना है, आपको जो बेस है वो वही रहेगा, मतलब कि आपको पेशेंट को अपने लेवल पे ही बैठाना है। आपका लेवल और पेशेंट का लेवल एक बराबर होना चाहिए। और उससे यही चीज़ बोलनी है कि अपनी राइट आई से मेरी लेफ्ट आई को देखो और अपनी लेफ्ट आई से मेरी राइट आई को देखो। मतलब जब आप पेशेंट के आमने सामने बैठेंगे तो आपकी राइट आई के सामने पेशेंट की लेफ्ट आई होगी और पेशेंट की राइट आई के सामने आपकी लेफ्ट आई होगी, ठीक। तो उससे क्या कहना है कि अपनी राइट आई से मेरी लेफ्ट आई को देखो। तो जैसे ही वो देखेगा तो जो फ्रेम होता है, फ्रेम के सामने आपको मार्कर से उस प्यूपिल, प्यूपिलरी जो सेंटर होता है, उसका जो रिफ्लेक्शन आएगा, और रिफ्लेक्शन कैसे आएगा, आपको क्या करना है, अपनी राइट आई में, मान लीजिए यहाँ पे आपकी राइट आई है, सॉरी यहाँ पे उसकी राइट आई है, तो यहाँ पे आपकी लेफ्ट आई होगी, तो लेफ्ट आई के बगल से आपको टॉर्च फ्लैश करनी है उसकी राइट आई में। तो जैसे ही आप टॉर्च फ्लैश करेंगे उसकी राइट आई में, तो उससे उसकी कॉर्निया से उसके प्यूपिल से एक रिफ्लेक्शन आपको दिखेगा, उसी रिफ्लेक्शन पर आपको क्या करना है, मार्क कर लेना है। एक मार्कर होता है, मार्क कर लेना है उसी रिफ्लेक्शन पे, ठीक। और यही चीज़ सेम प्रोसेस आपको उसकी लेफ्ट आई में करना है। क्या होगा, अपनी उसकी लेफ्ट आई आपकी राइट आई को देखेगी और अपने राइट आई के बगल से टॉर्च फ्लैश करना है, जो कि उसके लेफ्ट आई के कॉर्निया प्यूपिल के बीच में एक, अ, अ, रिफ्लेक्शन आपको शो होगा। तो उसी रिफ्लेक्शन में आपको मार्कर से क्लिक करने, मतलब कि उसको मार्क कर लेना है। अब उसका फ्रेम उतार लेना है। अब जब आप फ्रेम उतारेंगे तो अब जैसे ही मान लीजिए फ्रेम है, अब आपने ये फ्रेम उतार लिया तो कहीं ना कहीं आपने इस चीज़ को मार्क किया होगा, यहाँ पे ये मार्क होगा, यहाँ पे इस तरीके का मार्क होगा। तो अब उन दोनों के बीच की दूरी को आप मेजर कर लीजिए, मतलब कि आप उसको नाप लीजिए। अब ये जो भी आती है बीस तीस चालीस, मतलब जो भी आती है, तो ये क्या हो गया, IPD measurement आपने किया। IPD का मतलब ये होता है कि दोनों प्यूपिल के बीच की जो डिस्टेंस होती है उसको आपने नोट कर लिया। अब देखो ये किस तरीके से और किस तरीके से हम कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए, ये एक राइट आई है और ये लेफ्ट आई है। अब बीच में उसके प्यूपिल भी हो, प्यूपिल है और बीच में उसका रिफ्लेक्शन आता है, ठीक। तो या तो आप इसके प्यूपिल के जो बीच का जो रिफ्लेक्शन आता है उससे यहाँ तक की दूरी आप नोट कर सकते हैं, ठीक। या तो आप उसके लेटरल, मतलब कि जैसे मान लीजिए ये राइट है और ये लेफ्ट है, ठीक, तो या तो आप उसके राइट के लेटरल लिम्बस से लेफ्ट के मीडियल लिम्बस तक की दूरी आपको नोट करनी है, या तो आपको राइट के मीडियल लिम्बस से लेफ्ट के लेटरल लिम्बस तक की दूरी आपको नोट करनी है। ये तीन चीज़ में से आप किसी एक चीज़ को करेंगे और उस एक चीज़ पे आप IPD निकाल लेंगे। या तो आप इसको कर लीजिए, या तो आप इसको कर लीजिए, या तो आप इसको कर लीजिए। इन तीनों में से कोई आपको एक ही करना है, ऐसा नहीं कि आपने तीनों का डाले, एक ही करना है जिसमें आपको कंफर्टेबल लगे, जिस जिसको आप अच्छे से मेज़र कर सकते हैं, जिस पे आपकी प्रैक्टिस है अच्छी, तो उस उसको आप मेज़र करिए और उसकी IPD आप निकाल सकते हैं। तो इस तरीके से कुछ हम IPD measurement करते हैं और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है जब हम पेशेंट को ग्लास प्रोवाइड करते हैं, मतलब कि जो ग्लास फिटिंग होती है, ग्लास फिटिंग के पहले ये चीज़ हम करना पड़ता है और ये उस टाइम और इम्पॉर्टेंट हो जाता है जब हम पाल लेंसेज हम प्रोवाइड करते हैं, मतलब कि प्रोग्रेसिव एडिशन लेंसेज जब हम फिटिंग के लिए देते हैं उसके पहले ये चीज़ करना बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है। क्योंकि प्रोग्रेसिव एडिशन लेंस में क्या होता है, यहाँ पे मैं बना देता हूँ। प्रोग्रेसिव एडिशन लेंस में ऊपर से नीचे तक की अलग अलग पावर दी रहती है, तो उसमें ऊपर की जो डिस्टेंस की पावर होती है, बीच में मिडिल की पावर होती है और सबसे नीचे नियर की पावर होती है। तो ये अलग अलग जो पावर देता है, इसकी वजह से हमें IPD निकालने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है। तो इस चीज़ को मैं किसी और टॉपिक, मतलब किसी और वीडियो में इसको मैं बहुत अच्छे से आपको एक्सप्लेन कर दूंगा। अगर आपने कमेंट किया इस चीज़ पर तो मैं इसको अलग से इस पर मैं वीडियो लेके आऊँगा। तो दोस्तों आज की जो वीडियो का टॉपिक था वो था IPD, इसको ये क्या है, क्यों करते हैं और इसको किस तरीके से करते हैं, ये मैंने आपको इसमें बताया। तो दोस्तों आपको अगर optometry से रिलेटेड और भी कई सारे टॉपिक्स पर वीडियो चाहिए तो मैंने ऑलरेडी अपने चैनल पर प्लेलिस्ट बहुत सारी बना रखी है, उन प्लेलिस्ट में जाके आप उन वीडियोस को देख सकते हैं और उन वीडियोस की लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगी, प्लेलिस्ट की लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, ऊपर आई बटन में भी मिल जाएगी। और अगर आपको चैनल के किसी भी वीडियो से रिलेटेड कोई भी टॉपिक से रिलेटेड अगर आपको क्वेश्चन है तो आप मुझे इंस्टाग्राम में फॉलो करके वहाँ पे मुझे क्वेश्चन में पूछ सकते हैं, मैं आपको इंस्टेंट वहाँ पे जवाब देने की कोशिश करूँगा। कभी-कभी क्या है कि मुझे नोटिफिकेशन नहीं आ पाता है तो हो सकता है लेट दूँ, लेकिन आप अगर एक दो बार मुझे करें वहाँ पे मैसेज करेंगे तो मैं आपको रिप्लाई ज़रूर करूँगा। तो दोस्तों मैं मिलता हूँ अपने अगली वीडियो में, तब तक के लिए थैंक्स फॉर द वॉचिंग.